अपके हर्याना की सभी वीडियोज पाई सिरफ एक क्लिक पर चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकन जरूर दबाएं नमस्कार स्वागत आपका के हर्याना पे मैं हूँ आपके साथ रमेश जाकड़ इस वक्त मैं मोजूद हूँ सिर्फा के लगू सची वाले में जहां पे किसान जो हैं जिला सिर्फा के तमाम किसान इकठा हो करके यहां पे पहुंचे हुए हैं सरकार ने जो तीन अध्यादेश जारी किये थे उन तीनों अध्यादेशों को वापिस करने की मांग को लेकर के लगातार किसान जो हैं वो दरना परदर्शन कर रहे हैं और आज जो सिर्षा के लगू सची वाले में डीसी महोदे को उपायुक्त महोदे को गयापन सुपने के लिए तमाम सिर्षा जिला के किसान जो हैं वो इकटा हुए हैं इनके साथ साथ अगर बात करूं तो पीटिय या द्यापकों का समर्थन भी किसानों को अच्छी तरह से मिल रहा है सामने तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस परकार से महीला वा पुरुष पीटिय या द्यापक जो हैं वो यहाँ पे किसानों को समर्थन देने के लिए पहूचे हुए हैं तो कुल मिलाकर कर कहूं तो क्योंकि किसान परिवा कि बात करूं तो यहां पर सिर्सा डवाली रानिया एरनाबाद चोपता बड़ा गुडा ओड़ा तमाम घंड के जो किसान है वो यहां पर इकटा हुए हैं रोस मार्च करने के लिए और राष्टे किसान संग्ठन के बैनर तले किसान विरोधी तीनों अध्यादेशों को वापिस लेने की मांग को लेकर के और इसके साथ साथ अगर बात करूं तो डीजल पैट्रोल को भी जीस्टे में शामिल करने की मांग को लेकर के यह तमाम किसान जो है यहां पर लगातार धरना पर दर्शन कर रहे हैं काले कालूल वापिस लो, वापिस लो, वापिस लो. आगे बढ़ते जाएंगे चलिए अभी किसान नेता जस्वेर सिंग भाटी जी हमारे साथ मौजूद है इनसे जानते कि आखिर कौन से वो अध्यादेश है जिनको लेकर के लगातार किसान संगठन जो है वो विरोध परदर्शन कर रहा है देखिए अध्यादेश अभी लाई है सरकार पर इस से पहले किसान है मजदूर है बेपारी है आड़ती है करमचारी है पिछले सतर सालों से देश की सेवा कर रहा है आज किसान को मजदूर को आईजिटेशन करनी पड़ रही है क्यों पकरनी पड़ रही है और उसके खिलाफ ये सरकार के जो ज़्यादा बड़े गुलाम और चम्चे हैं वो ज़्यादा किसान के रहने वाले सरकार के वो कहते है किसान गदार है सबसे पहला जो अध्यादेश सरकार हमारे साथ लेके आई है एक देश एक मंडी के नाम से पहले उसका नाम सरकार ने दिया था वान नेशन वान कांट्री हम पूछते हैं बई जहां फसल में भी कोई नेशन आके बढ़ गी यह दर्म के नाम पे लोगों को लड़ा के मारना चाहते हैं फसल में कोई किसी फसल में कोई भी दर्म नहीं है फसल सब दर्मों की सांजी है इसको गरीब खाता है, अमीर खाता है, मुस्लमन खाता है, अंग्रेज खाता है इसको सबी लोग खाते हैं सिख खाता है इसाई काता है कौन शोड़ता है यह नाज को सब लोग खाते है ना तो इसमें भी उसनों ने नेशनल लाके बार दी तो उनोंने बाद में एक नाम रखा है इसका बन देश बन मंडी और बन देश बन मंडी में कितना बड़ा नुकसान किसान का कितना न। कितना बड़ा नुक्सान होगा आर्थी का और। कितना बड़ा न। नफसान होगा मजदूर का यह नी सोचा कि लेकं और बी हम कंट्रेक्ट फार्मिंग करते हैं सरकार हमें MSP पूरा रेट बताए यह यह फसला आपने बीजनी है हमें बताए सरकार आप जिस पसल की सरकार को लोड़ा है किसान वो पैदा करके देगा पर यह नहीं है भी हमारा MSP तोड़ दो इन कनूनों से MSP खत्म हो रहा है इन बढ़ानी है मदिया से गृवर्मेंट के पैसे से नहीं बनी तीसरा कनून है जो उन्हानाने सबसे बड़ा गरीब बिमार किया है आम जिए मां जिमी जर्द जो नागरे का उस पर बार किया है वह बार है जो सब से स्टॉक सीमा तोड़ी गई है सब सब फफ़दों पर स्ट कि इतना जादा जादा बड़े बपारी को छूट दे रहे हैं मक्का में गाया है इनोंने हजारों टान वार से पंद्रालाक टन का साउधा है पांचलाक टन की पर्मीशन दिये बो भी मरेंगे जो कहते हैं ना भी हम किसान के बिना जंदा रहे किसान मर गया तो बो भी मरेंगे जो अपने आपको पुझी वादी के महान कहाते हैं हम मांग करते हैं तीनों अध्यादेश आज अभी सरकार बाफसले अगर नहीं बाफसलेगी तो बहुत बड़े अंदोलन के रिए किसान त्यारा और सरकार भी त्यारा रहे मैं गुर्दीब कामरा प्रेस सची हूँ सारे हरेना राज्यान आजमंडी आड़ती असेशेशन का और आज का जो ये अंदोलन है इसको हरेना राज्यान आजमंडी आड़ती असेशेशन किसानों का अंदोलन है उसको पुरन रूप से समर्थन दिया है और इस समर्थन देने का कारण ये है कि इस तीनों अद्यादेश आने के बाद आड़ती को भी नुकसान होगा, मजदूर को भी नुकसान होगा और किसान को भी नुकसान होगा अबाटी साहब ने आपको बताया ही जो किसान यूनिन के आगों है उन्होंने आपको बताया ही है कि इसका नुकसान इतना बड़ा नुकसान होगा गिए आप सोच नहीं सकते कुछ एक चार-पांच उन्जी पत्यों को छोड़ कर जो अंडानी अंबानी जैसे नोगों को फाइदा पहँंचाने के लिए तीनों अद्यज लाए गए हैं और अड़ क्षान के बिना किसी संसद में पासोने के बगएर इसको अद्यादश को लागू कर दिया हमारी मांग यह है मंट्यों को जो खत्म करने का काम यह कर रही है वो नहीं उनी चाहिए आड़ती और किसान का रिस्ता अबर करार रहना चाहिए और इसके अलावा जो तीनों अद्यादेश है ये वापिस होने चाहिए दोबारा जो भी किसी भी तरह का कानून बनता है तो उसकी सहमती सभी वपारी संक्टन, किसान संक्टन, मजदूर संक्टन को लेकि आने चाहिए मजदूर भी रोजगार हो जाएंगे जैसे अब नर्मा सीधा बीकने लगा तो मजदूर कोई रोजगार नहीं रहेगा यह सिर्फ तीन चार पुंजी पत्यों को सहरा देने के लिए यह काम कर रहे है तो यहाँ पर अगर बात करें तो किसानों ने जो अद्यादेश सरकार ने जारी किये हैं उन अद्यादेशों की प्रतियां जलाई है इसके साथ बात करों तो किसान जो संगठन है उसके साथ आड़ती एसोशेशन ने भी किसानों के इस परदर्शन में बढ़ चड़ करके हिस्सा लिया है और आड़ती एसोशेशन और किसान संगठन का साफ तोर पर कहना है कि अगर सरकार इन किसान विरोधी नीतियों को वापि तो एक बहुत बड़े आंदुलन की और दोनों जो संगटन वो अगरसर होंगे और इसकी पूरी-पूरी जिम्मेवारी सरकार की होगी। खेड़ आने वाले वक्त में पता चलेगा कि आकर किस परकार से सरकार इन अद्यादेशों को वापिस लेती है या फिर किसानों के एनुसार, किसान विरोदी अद्यादेश या किसानों पे जबर्दस्ति थोपे जाते हैं। कैमरा सहोगी सुनिल के साथ रमेश जाकर के हरियाना न्यू दुर्गा ज्वेलर सिर्सा खारिया वाले प्रभुजी सोनी वा पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मानेत अप्राप्त मशूर हॉल मार्क ज्वेली शोरूम नियुदुर्गा ज्वेलेस परशुराम चौक सिर्सा अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9813932001 या 9466697217